नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे संपूर्ण उत्तर प्रदेश नगर नियोजन और विकास अधिनियम 1973 के संबंध में। इस अधिनियम का प्रियम्बल ये कहता है कि उत्तर प्रदेश के कतिपय क्षेत्रों में योजना के अनुसार विकास की व्यवस्था करने के लिए यह अधिनियम लाया गया है। धारा एक संक्षिप्त शीर्षक और विस्तार का वर्णन करती है कि यह अधिनियम उत्तर प्रदेश नगर नियोजन और विकास अधिनियम 1973 कहा जा सकेगा। धारा एक की उपधारा दो बताती है कि इसका विस्तार संपूर्ण उत्तर प्रदेश पर होगा, लेकिन दो जगहों पर नहीं होगा। नंबर एक, छावनी क्षेत्रों पर नहीं होगा और नंबर टू, सैन्य उद्देश्य हेतु केंद्र सरकार के स्वामित्व वाली या केंद्र सरकार द्वारा पट्टे पर ली गई भूमि के संदर्भ में नहीं होगा। धारा दो कुछ परिभाषाओं का वर्णन करती है। अब धारा तीन पर आते हैं। धारा तीन अत्यधिक महत्वपूर्ण है। धारा तीन में राज्य सरकार राज्य की सीमा के भीतर किसी क्षेत्र का विकास करने के लिए एक उद्घोषणा करती है, यानी कि राज्य सरकार एक विकास क्षेत्र की उद्घोषणा करती है कि इस क्षेत्र के अंतर्गत विकास किया जाएगा। फिर धारा चार में उस विकास क्षेत्र में विकास कार्य करने के लिए एक प्राधिकरण की स्थापना की जाती है। प्राधिकरण में चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, सेक्रेटरी तथा कुछ अन्य सदस्यों की भी नियुक्ति की जाती है। धारा पाँच में प्राधिकरण के लिए आवश्यक कर्मचारियों की व्यवस्था करने का प्रावधान किया गया है और धारा पाँच का में विकास प्राधिकरण केंद्रित सेवाओं के गठन का उपबंध किया गया है, जहां से ऐसे कर्मचारियों की भर्ती की जा सकेगी। धारा छः बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें प्राधिकरण को परामर्श देने के लिए एक एडवाइजरी काउंसिल के गठन का प्रावधान किया गया है। प्राधिकरण का चेयरमैन ही इसका अध्यक्ष होता है तथा कुछ अन्य सदस्य भी इस एडवाइजरी काउंसिल में शामिल किए जाते हैं। इसकी बैठक चेयरमैन साल में कम से कम दो बार अवश्य बुलाते हैं। अब आते हैं अध्याय तीन पर। इसकी धारा आठ में विकास क्षेत्र के लिए एक मास्टर प्लान बनाने का प्रावधान किया गया है, जिसे विकास प्राधिकरण तैयार करता है। इसमें विभिन्न जोन्स को डिफाइन किया जाता है और वह रीति तथा चरण भी निर्दिष्ट किए जाते हैं जिनसे ऐसा कोई विकास कार्य किया जाना है।
धारा नौ जोनल डेवलपमेंट प्लान्स का प्रावधान करती है। यह प्रत्येक जोन के लिए बनाया जाता है। इसमें उस क्षेत्र के साइट प्लान और यूज़ प्लान का वर्णन होता है। जनसंख्या घनत्व और भवन घनत्व के मापदंड तथा अन्य आवश्यक तथ्यों का भी वर्णन होता है। फिर धारा 11 के अनुसार प्राधिकरण इस योजना का एक प्रारूप तैयार करवा के इसे पब्लिश करवाता है और उस पर ऑब्जेक्शंस और सजेशंस इनवाइट करता है। फिर उस योजना को फाइनली प्राधिकरण तैयार करता है और धारा 10 के अकॉर्डिंग अनुमोदन हेतु राज्य सरकार के समक्ष प्रस्तुत करता है, जहां राज्य सरकार आवश्यक मॉडिफिकेशंस के साथ या फिर बिना किसी मॉडिफिकेशन के उस योजना का अनुमोदन कर देती है। धारा 12 योजना के प्रवृत्त होने का दिनांक बताती है। योजना के अनुमोदन की सूचना के प्रथम प्रकाशन पर योजना प्रवृत्त हो जाती है। धारा 12 का मुख्य मार्गों से सटे भवनों के अध्यासी को अपने पैसों से ऐसे भवन के अग्रभाग की मरम्मत और पेंटिंग कराने को बाध्य करती है, और यदि ऐसा अध्यासी मरम्मत और पेंटिंग कार्य नहीं करता है तो फिर प्राधिकरण उसे कराती है और उसकी लागत नो प्रॉफिट नो लॉस के आधार पर ऐसे व्यक्ति से ही वसूल करती है। किसी विवाद के होने की दशा में निर्णय राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। धारा तेरह योजना में संशोधन का प्रावधान करती है। राज्य सरकार तो उपधारा दो के अंतर्गत कोई भी और कैसा भी संशोधन योजना में कर सकती है, लेकिन उपधारा एक के अनुसार प्राधिकरण ऐसा कोई संशोधन नहीं कर सकेगा जो कि योजना के चरित्र में महत्वपूर्ण परिवर्तन ला दे या फिर वह संशोधन जनसंख्या घनत्व के मापदंड और भूमि के उपयोग की सीमा से संबंधित हो। धारा चौदह विकास क्षेत्र में भूमि का विकास कार्य करने से पहले वाइस चेयरमैन से लिखित अनुमति प्राप्त किए जाने का प्रावधान करती है। धारा 26, धारा 27, धारा 28 तीनों में धारा 14 से संबंधित अनुमति प्राप्त ना होने पर दांडिक प्रावधान किए गए हैं, इसलिए धारा 14 अत्यधिक महत्वपूर्ण है। धारा 15 में मानचित्र स्वीकृति हेतु आवेदन का प्रावधान किया गया है। इस अनुमति के लिए एक आवेदन पत्र भरा जाता है, उसका एक फॉर्मेट होगा और उसके साथ संदर्भित फीस भी देनी पड़ती है। धारा पंद्रह का एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट का प्रावधान करती है कि जब कोई व्यक्ति या निकाय विकास कार्य को कंप्लीट कर लेता है तब वह उसकी सूचना प्राधिकरण को देगा और प्राधिकरण बदले में उसको एक कंप्लीशन सर्टिफिकेट देती है। इस कंप्लीशन सर्टिफिकेट के बिना कोई भी व्यक्ति किसी भी वाणिज्यिक भवन पर अपना कब्जा नहीं कर सकता, या फिर अगर कार्य पूर्णता की सूचना प्राप्ति के तीन महीने बीत जाने पर भी यदि प्राधिकरण कंप्लीशन सर्टिफिकेट प्रदान नहीं करता है और ना रिफ्यूज़ करता है तो ये डीम कर लिया जाता है कि प्राधिकरण ने कंप्लीशन सर्टिफिकेट दे दिया है। धारा 16 योजना के उल्लंघन में भूमि तथा भवन के प्रयोग किए जाने को प्रतिबंधित करती है। परंतु अगर उस भूमि का प्रयोग योजना के लागू होने के दिनांक पर जैसे किया जा रहा था, वैसे ही किया जा रहा है तो ऐसा जारी रखना विधिपूर्ण होगा। धारा 16 के उल्लंघन में पेनल्टीज कहाँ बताई गई हैं? धारा 26 की उपधारा दो में। अब आते हैं अध्याय छः की धारा सत्रह पर, जिसमें राज्य सरकार द्वारा लैंड एक्विजिशन एक्ट अट्ठारह सौ चौरानवे के उपबंधों के अंतर्गत किसी भूमि के अधिग्रहित किए जाने का प्रावधान किया गया है। और इसी धारा के परंतुक में यह भी जोड़ा गया है कि यदि इस प्रकार अधिग्रहित भूमि का पाँच वर्ष बीत जाने पर भी उस प्रयोजन के लिए उपयोग नहीं किया गया जिसके लिए वह अधिग्रहित की गई थी तो ऐसा व्यक्ति राज्य सरकार से भूमि को वापस देने का आवेदन कर सकेगा। और यदि राज्य सरकार इस बात से संतुष्ट हो जाए तो वह अधिग्रहण के प्रभार और 12 परसेंट वार्षिक ब्याज और विकास प्रभार का भुगतान पाके उस व्यक्ति को भूमि वापस कर देगी। धारा 18 में यह प्रावधानित किया गया है कि जो अधिग्रहित भूमि राज्य सरकार ने ट्रांसफ़र की, उसे प्राधिकरण जैसे चाहे वैसे निस्तारित कर सकेगा। लेकिन निस्तारण का यहाँ पर यह अर्थ नहीं लगाया जाएगा कि प्राधिकरण किसी को ऐसी भूमि दान में दे दे। हाँ, प्राधिकरण चाहे तो एलआईसी आदि को भूमि मॉर्टगेज पर दे सकता है। धारा 19 नजूल भूमि का वर्णन करती है। नजूल भूमि राज्य सरकार की भूमि होती है। जब राज्य सरकार नजूल भूमि विकास प्राधिकरण को सौंप देती है, तब उस भूमि पर विकास कार्य प्राधिकरण के नियंत्रण और पर्यवेक्षण में ही किया जाता है। धारा 20 ये बतलाती है कि प्राधिकरण का एक कोष होगा जिसमें विभिन्न स्रोतों से प्राप्त धनराशियां रखी जाएंगी। धारा 21 के अनुसार प्राधिकरण हर साल अपने एस्टिमेटेड इनकम एंड एक्सपेंडिचर का एक बजट तैयार करेगा। मतलब इसमें इनकम और एक्सपेंडिचर एस्टिमेटेड होंगे। धारा 22 ये कहती है कि प्राधिकरण अपने लेखे यानी कि अकाउंट्स और बैलेंस शीट बनाएगा और हर साल इनका ऑडिट भी राज्य सरकार के निर्देशानुसार ऑडिटर्स द्वारा कराया जाएगा। धारा 23 प्रत्येक विकास प्राधिकरण को अपनी एक एनुअल रिपोर्ट तैयार करने का प्रावधान करती है, जिसमें उसकी साल भर की सारी एक्टिविटीज़ की रिपोर्ट होगी। धारा 24 प्राधिकरण के अधिकारियों और कर्मचारियों के कल्याण के लिए पेंशन और भविष्य निधि का प्रावधान करती है। अब आते हैं अध्याय आठ पर, जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसकी धारा 25 प्राधिकरण के अधिकारियों की किसी भूमि अथवा भवन पर प्रवेश करने की शक्ति का वर्णन करती है तथा यह रिस्ट्रिक्शंस भी उन पर लगाती है कि ऐसा प्रवेश नोटिस देकर ही किया जाएगा और दूसरे सूर्योदय से सूर्यास्त के मध्य में ही किया जाएगा। और अगर उस भूमि या भवन पर कोई महिला की उपस्थिति है तो उनको वहाँ से हटने का पर्याप्त अवसर दिया जाएगा, तभी प्रवेश किया जाएगा। धारा 26 पेनाल्टीज का वर्णन करती है। इसमें तीन उपधाराएँ हैं। <clears throat> उपधारा एक, ये मास्टर प्लान और जोनल डेवलपमेंट प्लान के उल्लंघन में विकास कार्य करने पर या धारा चौदह की अनुमति के बिना या फिर अनुमति जिस शर्त के अधीन दी गई थी उस शर्त का उल्लंघन करने पर अगर कोई व्यक्ति विकास कार्य करता है तो उसको पचास हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान करती है और निरंतर अपराध की दशा में ढाई हज़ार रुपये हर रोज जुर्माने का प्रावधान करती है। उपधारा दो, धारा सोलह या उसके परंतुक के उल्लंघन में किसी भूमि या भवन का उपयोग किए जाने पर पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माने तक का प्रावधान करती है और निरंतर अपराध किए जाने की दशा में हर रोज बारह सौ पचास रुपये जुर्माने का प्रावधान करती है। उपधारा तीन, धारा 25 के अंतर्गत विकास प्राधिकरण के प्राधिकृत अधिकारी के भूमि पर प्रवेश करने में बाधा कारित करने पर या उसके साथ दुर्व्यवहार करने पर छः माह तक के कारावास या एक हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान करती है। तो धारा 26 में जो पेनल्टीज बताई गई हैं, इसमें तीन उपधाराएँ हैं, उपधारा एक, उपधारा दो, उपधारा तीन। उपधारा एक में मास्टर प्लान और जोनल डेवलपमेंट प्लान के उल्लंघन में दूसरे धारा चौदह की अनुमति जो होती है उसके बिना कोई कार्य करना या अनुमति जिस शर्त पर दी गई थी उस शर्त का उल्लंघन करके विकास कार्य करना, उसका दंड है पचास हज़ार रुपये तक। उपधारा दो में धारा सोलह का उल्लंघन या उसके परंतुक के उल्लंघन में पच्चीस हज़ार रुपये तक के दंड का प्रावधान करती है। और उपधारा तीन में जो धारा पच्चीस के अंदर विकास प्राधिकरण के प्राधिकृत अधिकारी को प्रवेश करने की शक्ति प्रदान की गई है, उस शक्ति के प्रयोग में बाधा कारित करने पर या उन अधिकारियों के साथ अगर कोई व्यक्ति दुर्व्यवहार करता है तो उस स्थिति में उन्हें छः माह तक के कारावास या एक हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान करती है। अब आते हैं धारा ट्वेंटी सिक्स ए पर। धारा ट्वेंटी सिक्स ए की उपधारा एक, किसी सार्वजनिक भूमि पर अतिक्रमण किए जाने की दशा में एक वर्ष तक के साधारण कारावास तथा बीस हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान करती है। और उपधारा तीन, सार्वजनिक भूमि पर अवरोध किए जाने की दशा में एक मास तक के साधारण कारावास या दो हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान करती है।
तो सेक्शन 26 ए में जो ये दो उपधाराएँ हैं, उपधारा एक और उपधारा तीन, उपधारा एक अतिक्रमण से संबंधित है और उपधारा तीन अवरोध से संबंधित है। उपधारा एक में किसी सार्वजनिक भूमि पर अतिक्रमण किए जाने की दशा में एक वर्ष तक का साधारण कारावास तथा बीस हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान है और उपधारा तीन में सार्वजनिक भूमि पर अवरोध किए जाने की दशा में एक मास तक के साधारण कारावास या दो हज़ार रुपये तक के जुर्माने का प्रावधान है। सेक्शन 26 ए की उपधारा चार अतिक्रमण अथवा अवरोध करने वाले व्यक्ति को प्राधिकरण द्वारा कम से कम पंद्रह दिन का शोकाज नोटिस दिए जाने का प्रावधान करती है। सेक्शन 26 ए की उपधारा पाँच प्राधिकरण या उसके अधिकारी को किसी संपत्ति को जब्त या कुर्क करने की शक्ति देती है और इसी धारा की उपधारा नौ ऐसी जब्त संपत्ति का प्राधिकरण को समपहरण करने की शक्ति भी देती है। धारा 26 ए की उपधारा 12 डिस्ट्रिक्ट जज के समक्ष एक माह के भीतर समपहरण के आदेश के विरुद्ध अपील करने का क्षुब्ध व्यक्ति को अधिकार देती है। अब आते हैं सेक्शन 26 बी पर। क्षुब्ध व्यक्ति को जो धारा 26 ए के अंतर्गत अतिक्रमण या अवरोध के लिए हटाया गया, उसको हटाने के दिनांक से 30 दिन के भीतर प्रतिकर के लिए डिस्ट्रिक्ट जज के समक्ष एक दावा प्रस्तुत करने का अधिकार प्रदान करती है। यहाँ पर यह दावा जो किया जाता है वो कंपनसेशन की प्राप्ति के लिए किया जाता है। सेक्शन 26 सी प्राधिकरण को बिना किसी नोटिस के अधिनियम के उल्लंघन में जो चीज़ें किसी भूमि या भवन पर निर्मित की गई या फिर वहाँ जमा करके रख ली गई, उनको हटाने की पावर देती है। उसके लिए प्राधिकरण को किसी नोटिस देने की आवश्यकता नहीं है, बगैर नोटिस के वो ऐसी चीज़ों को हटा सकता है। सेक्शन 26 डी अतिक्रमण अथवा अवरोध को रोकने के विशेष कर्तव्य के अधीन होने पर भी उपेक्षा करने और उसे ना रोकने के लिए एक माह तक के साधारण कारावास या दस हज़ार रुपये तक के जुर्माने या दोनों का प्रावधान करती है। धारा 27 भवन को डिमोलिश करने का प्रावधान करती है और धारा 28 ए अनऑथोराइज्ड डेवलपमेंट को सील करने का प्रावधान करती है। यानी कि धारा 27 में तो प्राधिकरण को यह अधिकार मिल जाता है कि वो किसी भवन को गिरा दे, उसको तोड़ दे, डिमोलिश कर दे। और धारा 28 ए में ये प्राव ये प्रावधान है कि अगर कोई अनऑथोराइज्ड डेवलपमेंट है तो उसको सील कर देते हैं। धारा 30 कंपनियों द्वारा किए गए अपराध के लिए उसके डायरेक्टर, मैनेजर, सेक्रेटरी आदि अफसरों को उत्तरदायी बनाती है। यानी कि जहाँ पर अपराध किसी व्यक्ति द्वारा नहीं बल्कि कंपनी द्वारा किया गया है, तो वहाँ पर सज़ा किसको मिलेगी? कंपनी कोई व्यक्ति तो है नहीं। तो ऐसे में उसके डायरेक्टर, मैनेजर या सेक्रेटरी आदि अफसरों को जो भी उस कार्य के लिए उत्तरदायी थे उनको उत्तरदायी बनाती है। धारा बत्तीस शमन शुल्क दे दिए जाने पर अपराधों के शमन का प्रावधान करती है।
मतलब जो अपराध किया था उसके लिए एक समन शुल्क दे दिया तो वो अपराध क्षमा हो गया। धारा 35 उन्नति प्रभार अधिरोपित करने की प्राधिकरण की शक्ति का वर्णन करती है। दरअसल किसी विकास क्षेत्र में प्राधिकरण द्वारा संपन्न किसी विकास योजना के कारण उस क्षेत्र में किसी संपत्ति का मूल्य बढ़ जाए तो प्राधिकरण उस मूल्य में वृद्धि के संबंध में उन्नति प्रभार भी लगा सकेगी। मतलब विकास, किसी विकास क्षेत्र में प्राधिकरण ने कोई विकास योजना लाई तो उस विकास योजना के कारण उस विकास क्षेत्र में जो संपत्तियाँ थी लोगों की, उनका मूल्य बढ़ गया। तो जो मूल्य बढ़ा उसके संबंध में विकास प्राधिकरण कहेगी आप भी हमें कुछ दीजिए, तो विकास प्राधिकरण एक उन्नति प्रभार उन पर लगा देती है। ये उन्नति प्रभार दो कैटेगरी में लगता है। एक तो किसी टाउनशिप या कॉलोनी में स्थित संपत्ति है तो उस केस में उस रकम के एक तिहाई के बराबर, और अगर ऐसी टाउनशिप कॉलोनी के बाहर स्थित कोई संपत्ति है तो उस केस में एक तिहाई से अनधिक, यानी कि एक तिहाई से अधिक नहीं होगा। धारा सैंतीस फाइनलिटी ऑफ डिसीजन का वर्णन करती है कि धारा 41 में दिए उपबंध के सिवाय हर अपील में चेयरमैन द्वारा दिया गया निर्णय फाइनल होगा। यानी कि जो भी अपील है उसमें चेयरमैन का निर्णय फाइनल होगा सिवाय धारा 41 के। और दूसरी चीज़ है कि धारा 15 और धारा 27 के अधीन 22 चेयरमैन अथवा किसी अधिकारी का आदेश अंतिम हो जाएगा। यानी कि धारा 15 और धारा 27 के अधीन जो 22 चेयरमैन का आदेश है या उसके द्वारा प्राधिकृत किसी अधिकारी का आदेश है वो अंतिम माना जाएगा और ये किसी भी न्यायालय में चुनौती का विषय नहीं होंगे। धारा उनतालीस का संपर्क मार्ग आदि सुविधाओं के लिए अपने विकास क्षेत्र की सीमा के भीतर के लोकप्रिय स्थान जैसे कि प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारकों आदि के दर्शकों पर टोल लगा सकती सकेगी, लेकिन ऐसा प्रति दर्शक के हिसाब से टोल एक हज़ार रुपये से अधिक नहीं होगा। मतलब यह है कि धारा 39 ए में विकास प्राधिकरण को ये पावर दी गई है कि वह संपर्क मार्ग या अन्य सुविधाओं के विकास के लिए अपने विकास क्षेत्र में अगर वहाँ पर कोई लोकप्रिय स्थान है, जैसे कि मान लीजिए कोई प्राचीन और ऐतिहासिक स्मारक वगैरह है और वहाँ पे लोग देखने आते हैं उन्हें, तो उन पर एक टैक्स लगा सकेगी टोल, लेकिन ऐसा वो टोल प्रति दर्शक के हिसाब से एक हज़ार रुपये से अधिक नहीं होना चाहिए। अब आते हैं धारा इकतालीस पर। धारा इकतालीस राज्य सरकार द्वारा नियंत्रण किए जाने का प्रावधान करती है। इसकी उपधारा दो कहती है कि यदि किन्हीं कृत्यों का निष्पादन और शक्तियों के प्रयोग में अगर प्राधिकरण, चेयरमैन, उप चेयरमैन या राज्य सरकार के बीच कोई विवाद उत्पन्न हो तो राज्य सरकार का निर्णय अंतिम होगा।
धारा 48 न्यायालयों के क्षेत्राधिकार का प्रावधान करती है और ये आदेश करती है कि प्रथम श्रेणी मजिस्ट्रेट से निम्न श्रेणी का कोई न्यायालय इस अधिनियम के अधीन दंडनीय किसी भी अपराध का विचारण नहीं करेगा। धारा उनचास इस अधिनियम के अंतर्गत किसी भी अभियोजन करने हेतु वाइस चेयरमैन और उसके द्वारा प्राधिकृत अधिकारी की अनुशास्ति को कंपलसरी बनाती है। यानी कि कोई अभियोजन तभी संस्थित किया जाएगा जब वाइस चेयरमैन की परमिशन हो या उसके द्वारा प्राधिकृत अधिकारी की परमिशन हो। धारा 50 सद्भावपूर्वक किए गए कार्यों के लिए किसी भी वाद, अभियोजन या कोई अन्य विधिक कार्रवाइयाँ संस्थित किए जाने से संरक्षण प्रदान करती है। यानी कि अगर विकास प्राधिकरण के किसी अधिकारी और कर्मचारी ने कोई कार्य सद्भावपूर्वक किया है तो उसके खिलाफ कोई वाद, अभियोजन या अन्य कोई विधिक कार्रवाई संस्थित नहीं की जा सकेगी, उनको संरक्षण प्रदान किया गया है। धारा इक्यावन में राज्य सरकार की, प्राधिकरण की और प्राधिकरण के वाइस चेयरमैन की प्रत्यायोजन की शक्ति का प्रावधान किया गया है। मतलब धारा इक्यावन में पावर टू डेलीगेट का वर्णन है और यहाँ पर राज्य सरकार पावर डेलीगेट करती है, विकास प्राधिकरण करता है और प्राधिकरण का वाइस चेयरमैन, ये तीनों लोग कर सकते हैं। धारा तिरपन के अनुसार राज्य सरकार सरकारी गजट में अधिसूचना द्वारा किसी भूमि अथवा भवन को इस अधिनियम या इसके अंतर्गत निर्मित किसी नियम या विनियम के सभी या किन्हीं उपबंधों से अवमुक्ति प्रदान कर सकेगी। यानी कि धारा तिरपन के अनुसार राज्य सरकार किसी भी भूमि को या भवन को एग्जम्पशन दे देगी कि आप पर यह एक्ट लागू नहीं होता है। धारा पचपन राज्य सरकार द्वारा नियम निर्मित करने की शक्ति का प्रावधान करती है। धारा छप्पन प्राधिकरण द्वारा राज्य सरकार के पूर्व अनुमोदन से विनियम यानी कि रेगुलेशंस निर्मित कर सकने का प्रावधान करती है। इसी प्रकार धारा सत्तावन में प्राधिकरण राज्य सरकार के पूर्व अनुमोदन से उपविधियां बना सकेगा। तो नियम जो है, नियम तो राज्य सरकार बनाती है धारा पचपन में, और धारा छप्पन और सत्तावन में जो रेगुलेशंस बनेंगे और बाइलास बनेंगे ये प्राधिकरण बनाएगा, लेकिन राज्य सरकार के पूर्व अनुमोदन से बना सकेगा। धारा अट्ठावन के अंतर्गत यदि राज्य सरकार का यह समाधान हो कि जिन उद्देश्यों के लिए इस अधिनियम के अंतर्गत प्राधिकरण की स्थापना की गई थी वे तात्विक रूप से प्राप्त हो चुके हैं, तो राज्य सरकार गजट में अधिसूचना द्वारा डिक्लेयर कर सकेगी कि प्राधिकरण भंग हो जाएगा और तदनुसार प्राधिकरण भंग हो गया है ये माना जाएगा। मतलब धारा अट्ठावन में अगर राज्य सरकार को ये प्रतीत होता है कि हमने जिन उद्देश्यों के लिए ये प्राधिकरण बनाया था वो उद्देश्य हमें प्राप्त हो गए, तो राज्य सरकार चाहे तो प्राधिकरण को भंग कर सके, ऐसा प्रावधानित किया गया है। धारा साठ के अनुसार उत्तर प्रदेश नगर नियोजन और विकास अध्यादेश 1973 को निरसित किया जाता है और उपधारा दो में यह कहा गया है कि ऐसे निरसन के होने के बावजूद भी यदि इस अध्यादेश की की गई और कोई बात या कोई कार्रवाई इस अधिनियम के अधीन ही की गई समझी जाएगी। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको मेरा आज का वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।